जी फ्रेंड्स, हमारे मज़ेदार से beef shami kabab बनकर रेडी हो गए हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। Asslam- O- Alaikum friends and welcome to our channel Pak Food Secrets. Friends, आज हम बना रहे हैं बहुत ही मज़ेदार से beef shami kabab. Kabab बनाने के लिए हमने हाफ़ के जी बीफ का कीमा लिया है। इसको धोकर अच्छी तरह साफ़ कर लिया था। ढाई सौ ग्राम दाल चना लिया है, दो घंटे पहले भिगो कर रख दिया था। हमने सबसे पहले बीफ के कीमे को प्रेशर कुकर में डाल दिया है। अब हम इसमें दाल ऐड कर देंगे। इसमें डालेंगे प्याज और टमाटर। दो बड़े साइज़ के प्याज थे और दो ही बड़े साइज़ के टमाटर थे, दोनों को मिक्स करके अच्छी तरह से चॉप कर लिया था। दो खाने के चम्मच कुटा हुआ अदरक लहसुन है, एक अदद बड़ी इलायची, तीन टुकड़े दालचीनी के और दस से बारह दाने साबुत काली मिर्च। स्पाइसेस ऐड करेंगे वन टेबलस्पून नमक, हाफ टी स्पून हल्दी, वन टेबलस्पून खुश्क धनिया पाउडर, वन टीस्पून इसमें साबुत सफ़ेद ज़ीरा ऐड कर देंगे, चार अदद साबुत लाल मिर्चें, हाफ टी स्पून लाल मिर्चों का पाउडर या आप अपने टेस्ट के हिसाब से डालें। अब हम इसमें ऐड करेंगे वन लीटर पानी और इसको दस मिनट के लिए प्रेशर लगा लेंगे। तमाम चीज़ों को अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे ताकि जो स्पाइसेस हैं वो कीमे और दाल के साथ अच्छी तरह से मिक्स हो जाएं। तो अब हम इसे प्रेशर लगा लेंगे। दस मिनट हो चुके हैं प्रेशर को, तो अब हम इसे चेक कर लेंगे। सबसे पहले हम इसका वेट हटा लेंगे और इसे खोल के चेक कर लेंगे। आप लोग देख सकते हैं कि इसका पानी भी खुश्क हो चुका है और जो दाल और कीमा है वो भी अच्छी तरह से गल चुका है। तो अब हम इसे मिक्सर में अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे ताकि तमाम चीज़ें जो हैं दाल वगैरह वो इसमें अच्छी तरह से मैश हो जाए।
आधा बंच हरा धनिया लिया है। दस से बारह अदद पत्ते जो हैं वो पुदीने के लिए हैं और तीन अदद साबित हरी मिर्चें हैं। इन तीनों चीज़ों को अच्छी तरह से पेस्ट बना लेंगे। kabab का मसाला हमने रेडी कर लिया है, तो अब हम इसमें ग्रीन पेस्ट ऐड कर देंगे। ग्रीन पेस्ट को भी मसाले में अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे। इस स्टेज पे आके आप थोड़ा सा मसाला टेस्ट कर सकते हैं। अगर आपको लगे कि स्पाइसेस कम हैं तो आप इसमें और स्पाइसेस ऐड कर सकते हैं। मसाला हमारा अच्छी तरह से रेडी हो चुका है, तो अब हम इसके kabab बना लेंगे। kabab बनाने के लिए हाथों पे थोड़ा सा ऑयल लगाया है, थोड़ा सा मसाला लेंगे और इसको गोल शेप दे लेंगे। आप देख सकते हैं ज़बरदस्त सा kabab बन चुका है। अब हम इसे किसी प्लेट में रख लेंगे। दूसरा kabab बनाने के लिए भी पहले से हाथों पे ऑयल लगा लिया है और सेम शेप का हम दोबारा इसी तरह kabab बना लेंगे और इसे भी प्लेट में रख लेंगे। इसी तरह हम बाकी सारे kabab भी बना लेंगे। सारे kabab को शेप दे ली है, तो अब हम इन्हें फ्राई कर लेंगे। एक बाउल में एक एग लिया है और इसे अच्छी तरह से फेंट लेंगे। एक फ्राइंग पैन में ऑयल को गर्म होने के लिए रख दिया है। एक kabab ले लिया है, तो अब हम उसे एक साइड से पहले एग में डिप कर लेंगे। इसी तरह उसे दूसरी साइड से भी एग में डिप कर लेंगे और पहले से जो ऑयल गरम किया था उसमें इसे फ्राइंग के लिए रखेंगे। इसी तरह दूसरे kabab को भी डिप करके हमने फ्राइंग के लिए रख दिया है। सारे kabab हमने फ्राइंग के लिए रख दिए हैं। सबसे पहले हम इन्हें एक साइड से लाइट सा कलर देंगे। थोड़ी देर हो गई है इनको फ्राई होते हुए, तो अब हम इनकी साइड चेंज कर लेंगे। आप देख सकते हैं कितना ज़बरदस्त सा कलर आया है। बाकी भी चेक कर लेंगे। इसी तरह हम इनकी साइड चेंज करते जाएंगे।
सारे kabab हमने साइड चेंज कर ली है। इनको पकाने में बहुत टाइम नहीं लगता है क्योंकि तमाम चीज़ें पहले से ही पकी हुई होती हैं। हमने बस इनको लाइट सा कलर देना होता है। दूसरी साइड से भी अच्छी तरह से kabab फ्राई हो चुके हैं। तो अब हम इन्हें किसी प्लेटर में निकाल लेंगे और आपसे हम सर्विंग पे मिलते हैं। जी फ्रेंड्स, हमारे मज़ेदार से beef shami kabab बनकर रेडी हो गए हैं। I hope ये आप लोगों को पसंद आएंगे, तो आप इसे ज़रूर ट्राई कीजिएगा। और इसी के साथ हमें इजाज़त दें। अल्लाह हाफिज़।